हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. तो चलिए भाई, जैसा कि आप जानते हैं इस लेक्चर सीरीज में हम लोग एनसीईआरटी जो है अपनी कक्षा 9 से लेकर 12 तक, 12 तक की आ, हमारी इकोनॉमिक्स की यानी कि अर्थशास्त्र की जो एनसीईआरटी की किताबें हैं उनको हम लोग साथ में पढ़ रहे हैं, उनको हम लोग सीखना चाहते हैं। ये एक हमारा लक्ष्य है इस लेक्चर सीरीज में जिस पर हम आगे बढ़ रहे हैं। जैसा कि मैंने आपसे शुरुआत में कहा था कि शुरू शुरू में इस लेक्चर सीरीज की गति मैंने जानबूझकर धीमी रखी है ताकि हम में से जो लोग एकदम बिगिनर हैं, जिन लोगों ने अभी एकदम शुरू किया है, ऐसे बहुत लोग होंगे, एनसीईआरटी आप लोग पढ़ने आए हैं तो काफी लोग एकदम बिगिनर होंगे। तो मैं ये नहीं चाहता कि आप भी एकदम बिगिनर अगर हैं तो आप डर जाएं या फिर आपको चीजें समझ में ना आए। शुरुआत में हम इसको धीमा रखेंगे, बेसिक आइडियाज हैं हालांकि बहुत, लेकिन तब भी उनको धीमे धीमे पढ़ाएंगे और जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे गति थोड़ी सी तो बढ़ी जाएगी, क्योंकि जैसे जैसे कॉन्सेप्ट्स आपको समझ में आएंगे आगे जाके कॉन्सेप्ट्स थोड़े से रिपीट भी होते हैं, तो रिपीटेड कॉन्सेप्ट्स को हम थोड़ा सा जल्दी से पढ़ेंगे। पिछली क्लास में हमने कक्षा 9 का जो पहला चैप्टर था उसको हमने खत्म किया। आज हम कक्षा 9 के दूसरे चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं, तो ध्यान से सुनिए, यहां पर आप जो है अच्छे से देखिए। लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं कि भाई आजादी का त्योहार आ रहा है, 15 अगस्त आ रहा है, तो अगर आप में से कोई 2025 में एग्जाम दे रहा है तो उसके लिए प्रतिज्ञा 2.0 बैच पर 47% डिस्काउंट आपको यहां पर मिल सकता है। यानी कि AJLIVE कोड जो मेरे नाम पे आधारित है वो लगाकर अगर आप हमारे बैच से जुड़ेंगे तो आपको ये बैच अभी 23,999 का मिल जाएगा, जो कि अब तक का सबसे कम दाम है। आमतौर आमतौर पर कोड लगाकर भी 27,999 इत्यादि का ये बैच होता है या फिर 26,500 का होता है। इस बार ये बैच 23,999 का है। रोज 3 घंटे की live class, mentorship, daily practice questions, pre और मेंस के मेंस के क्वेश्चंस का रोज समाधान, प्री और मेंस की टेस्ट सीरीज, 18 किताबें आपके घर पे। और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो मेंस की तैयारी के लिए आपको हम दिल्ली बुलाएंगे, आपका रहना खाना पढ़ना सब कुछ फ्री। और साथ के साथ आपको जो है इसमें अगर आपने प्री क्वालिफाई किया तो आपकी जो भी फीस आपने दी है पूरी फीस आपको रिफंड हो जाएगी। तो प्रतिज्ञा बैच से आप तुरंत जुड़ सकते हैं। हो सकता है आप में से काफी लोग ऐसे हों जो अभी बिगिनर, जो अभी एकदम बिगिनर हो, तो आप अभी जो है तुरंत 2025 में एग्जाम देने के लिए तैयार ना हो, तो उस दशा में आपके लिए ये वाला बैच है। 2026 और 27 के जो हमारे अभ्यर्थी हैं उनके लिए जो है ये लॉन्ग टर्म बैच का एक विकल्प है। 2026 2027 ये बैच अभी एकदम शुरू हो गया है, अभी अभी शुरू हुआ है एकदम। इंट्रो क्लासेस में 4 होती हैं तो इंट्रो क्लास के बाद अब रेगुलर पढ़ाई शुरू हुई है। इसमें AJLIVE कोड लगाइए, 31,000 तक का दाम जो है इसका पोर्टल पे था, आप एक बार जाकर चेक कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म के दाम हो सकता है इससे भी कम हो, लेकिन ज्यादा से ज्यादा 31,000 में आपको यह मिल जाएगा।
याद रखिएगा ये 2026 और 27 वाले अभ्यर्थियों के लिए है। पहले एक साल इसमें आपको हम बेसिक पढ़ाएंगे और उसके बाद जो है एडवांस लेवल की पढ़ाई शुरू होगी। सारी सुविधाएं P2I वाली मिलेंगी और इसमें आपको जो है दिल्ली बुलाकर मेंस की तैयारी करने की सुविधा 26 और 27 दोनों वर्षों में मिलेगी, तो आप इससे भी तुरंत जुड़ सकते हैं। तो भाई टाइम मत खराब कीजिए, जो बैच आपको लगता है कि आपके लिए सूटेबल है उससे तुरंत एकदम जुड़ जाइए और अपनी तैयारी को सही आकार प्रदान कीजिए। चलिए साहब शुरू करते हैं चैप्टर 2, हमारी एनसीईआरटी की पुस्तक का चैप्टर 2। ये चैप्टर मैंने पढ़ा है, इसमें कुछ कुछ चीजें मैंने अंडरलाइन और हाईलाइट करी हैं। ये हाईलाइटेड चैप्टर जो है ये भी मैं आपको, ये पीडीएफ भी मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो ऐसा नहीं कि आप अपनी किताब खोल के उसमें ये सब करते रहें, तो इसकी आपको कोई आवश्यकता नहीं है। नोट्स आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे जो मैं लिखूंगा यहां पर, और ये जो पीडीएफ है जिसको मैंने हाईलाइट किया हुआ है इसको भी मैं टेलीग्राम पे भेज दूंगा। तो आप आराम से बैठिए और सुनिए, इसमें ज्यादा लिखने लिखाने की आवश्यकता नहीं है, बैठिए आराम से बात सुनिए केवल, क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं लेकिन समझ में आने जरूरी हैं, कई बार इनसे सीधे सवाल आते हैं। तो भाई दूसरा हमारा जो चैप्टर है वो क्या कहता है, वो कहता है संसाधन के रूप में लोग। ठीक है, तो आज हमारी क्लास कौन सी है भाई? आज हमारी चौथी क्लास है मेरे ख्याल से, मैं क्लास नंबर याद नहीं रहता, लेकिन चलिए क्लास नंबर 4 है हमारी, आज चौथी क्लास है और स्टैंडर्ड 9th है, चैप्टर 2। ठीक है जी, ये हम आज शुरू कर रहे हैं। इसका नाम है संसाधन के रूप में लोग। क्या मतलब हुआ इस बात का, संसाधन के रूप में लोग? तो आमतौर पे किसी भी देश में जब आप लोगों की बात करते हैं, जब आप जनसंख्या की बात करते हैं, तो हम जनरली, अगर हम हमेशा तो नहीं कहूंगा, लेकिन जनरली हम जनसंख्या को एक समस्या की तरह देखते हैं। ऐसा देखते हैं कि नहीं देखते कि भाई जनसंख्या है, बहुत सारी है, ज्यादा जनसंख्या है, यानी कि जिन ऐसे लोग बहुत ज्यादा हैं जिनकी हमें देखभाल करनी है। भाई बात सही है कि नहीं है? जनसंख्या का तो अब फिर भी चलिए उतना प्रचार प्रसार नहीं होता। जब मैं स्कूल में था, छोटा बच्चा हुआ करता था, तो टेलीविजन पे उस टाइम दूरदर्शन आता था केवल, अब तो बड़े सारे चैनल वैनल आते हैं, उस समय केवल दूरदर्शन आता था। तो दूरदर्शन पर जनसंख्या को लेकर बड़े सारे एडवर्टीजमेंट्स आते थे, बेटा बड़े विज्ञापन आते थे, और सबका फंडा यही होता था, जैसे दिखाएंगे कि एक चारपाई है, चारपाई वाला चारपाई बना के लाया, उसने कहा बैठिए साहब, बैठ के जांच कर लीजिए कि ठीक बनी है कि नहीं। तो उस चारपाई पर अच्छा बहुत बड़ा परिवार है, एकदम से 10-15 बच्चे आके बैठ गए तो वो टूट गई। तो चारपाई बनाने वाले ने भी यही कहा कि सर ये चारपाई तो दो लोगों के लिए थी बैठने के लिए, अब आपने इस पे 15 लोग बिठा दिए तो टूट ही जाएगी ना। तो संदेश यही आता था कि जैसे चारपाई टूट गई वैसे ही देश की भी हालत खराब हो जाएगी अगर इतनी जनसंख्या रहेगी। तो जनसंख्या को हमने जनरली, हम जब भी आमतौर पर जनसंख्या की बात करते हैं, बहुत सारे लोगों की बात करते हैं, तो हम ये सोचते हैं कि ये एक नकारात्मक चीज है, है ना। हम हमारे विचार में हमेशा हमको ऐसा लगता है कि यार जनसंख्या जो है उसको लेकर पॉपुलर विचार क्या है, एक नकारात्मक विचार है।
नकारात्मक विचार क्यों है? क्योंकि जनसंख्या की आवश्यकताएं होती हैं। यह बात तो सही है भाई, जनसंख्या है तो उसको भोजन चाहिए, उसको रहने के लिए जगह चाहिए, उसको संसाधन चाहिए, ठीक है, और ये आवश्यकताएं वो पूरी कर नहीं सकते, तो सरकार के ऊपर या फिर देश के ऊपर या अर्थव्यवस्था के ऊपर यह जिम्मेदारी आ जाती है कि इस जनसंख्या की आवश्यकताओं को पूरा किया जाए। अब जनसंख्या बहुत ज्यादा है तो भैया आवश्यकताएं पूरी करने में आपको संघर्ष करना पड़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। यह बात सत्य भी है, ऐसा नहीं कह रहा कि मैं ये मैं असत्य है, लेकिन आमतौर पर जनसंख्या को लेकर हमारी मोटा मोटी हम कहें तो सोच यही होती है। तो बेटा ये चैप्टर जो है ये थोड़ा अलग तरह से सोचता है। ये चैप्टर कहता है कि चलिए जनसंख्या को ऐसे तो आप देखते आए ही हो, क्या एक और तरीका भी है जनसंख्या की तरफ देखने का? क्या जनसंख्या को हम ऐसे भी देख सकते हैं कि यार हमारी अर्थव्यवस्था, देखो अर्थव्यवस्था जो होती है लोग ही तो बनाते हैं, अर्थव्यवस्था कोई आसमान से बन के तो उतरी नहीं है कि भाई ये भगवान ने बना दी अर्थव्यवस्था आ गई अब हम उसका प्रयोग कर रहे हैं, ऐसा तो है नहीं भाई। हम लोग सब कुछ ना कुछ योगदान करते हैं किसी ना किसी तरीके से, काम करके, टैक्स देकर, अब जो जिस भी तरह से योगदान करते हैं, हम सबके योगदान से, हम सबके कामों से ही अर्थव्यवस्था बनी है। अर्थव्यवस्था कोई गॉड मेड चीज तो है नहीं, भगवान ने तो बनाई नहीं, हमने ही बनाई है। तो यानी कि मानव के योगदान से अगर अर्थव्यवस्था बनती है, बात समझिए, ध्यान से सुनिएगा, अगर अर्थव्यवस्था मानव के योगदान से बनती है तो अगर मानवों की संख्या बढ़ जाए तो अर्थव्यवस्था बेहतर नहीं हो जाएगी? आपको ऐसा नहीं लगता? भाई आप ये मानो कि जैसे आप अपना मकान बनवा रहे हो, मैं आपको सिंपल सा एग्जांपल देता हूं कि आप गांव में आप अपना एक घर बनवा रहे हो, तो यार पांच मजदूर लगे हुए हैं उसमें या पंद्रह मजदूर लगे हुए हैं, कौन से केस में घर जल्दी बन जाएगा या घर बड़ा बन जाएगा, बेहतर बन जाएगा? अरे जब ज्यादा मजदूर लगेंगे तभी तो बेहतर बनेगा, लॉजिकल बात है कि नहीं है? वही बात अर्थव्यवस्था पे क्यों नहीं लागू हो सकती कि अगर, क्योंकि मजदूरों को हम क्या मानते हैं, मजदूरों को हम संसाधन मानते हैं कि मजदूर जो है वो लायबिलिटी नहीं है, मजदूर को भी हम पैसा देते हैं, लेकिन वो काम कर रहा है, वो योगदान दे रहा है, ठीक है। तो मजदूर क्या है, एक संसाधन है। हम कहते हैं ना अरे इतने मजदूर आ गए, इतने दिन लगेंगे, तो मजदूर का दिन जो है वो एक संसाधन है, एक रिसोर्स है जो आपके मकान को बनाने में योगदान दे रहा है। ऐसे ही अगर हम जनसंख्या को एक सकारात्मक दृष्टिकोण से देखें और हम ये माने कि अर्थव्यवस्था में योगदान देने वाला एक इकाई है ये, भाई कोई भी व्यक्ति है वो अपने जीवन में अर्थव्यवस्था में कुछ तो योगदान करता ही है ना भाई। तो आप इस जनसंख्या को नकारात्मक तरीके से तो हम देखते ही आए हैं कि भाई वो उसकी आवश्यकताएं हैं, पूरी करनी पड़ेगी, वो बोझ जैसा है, है ना, वो आपके संसाधनों पर बोझ जैसी है अर्थव्यवस्था वगैरह वगैरह। ये नकारात्मक तरीके से तो हम देखते ही आए हैं, लेकिन क्या इसको सकारात्मक तरीके से भी देखा जा सकता है? यह सवाल ये चैप्टर उठाता है। ये बात क्लियर हो गई, ये बात समझ में आ गई। अब चलिए, ये बेसिक लॉजिक था।
लेकिन अब जो है इसको जल्दी से एक बार किताब पे चले जाते हैं, किताब से समझने की कोशिश करते हैं कि भाई किताब कह क्या रही है। हाँ भाई, तो किताब ये कह रही है कि संसाधन के रूप में लोग जनसंख्या पर दायित्व से अधिक परिसंपत्ति के रूप में, कि जनसंख्या हमारे लिए बोझ नहीं है, केवल हमारी जिम्मेदारी नहीं है, वो एक संपत्ति भी है। लेकिन किताब यहां पर ये आपका चैप्टर जो है सीधे सीधे कहता है कि लोग हैं, यही आपका संसाधन नहीं होता, उन लोगों को संसाधन बनने लायक बनाना पड़ता है। भाई आदमी जो है पैदा होती थोड़ा ना जनसंख्या में कंट्रीब्यूट, माफ कीजिएगा, आपकी अर्थव्यवस्था में कंट्रीब्यूट करने लगता है। तो हमको जैसे भाई आप क्या करते हो, किसी भी चीज में आप निवेश करते हो। भाई अगर मैंने एक कंपनी खोली तो उस कंपनी पे मैं पहले मैं, मैं अपना प्रोडक्ट बनाता हूं ना, उस कंपनी में प्रोडक्ट बनाऊंगा, कुछ कुछ खर्चा करूंगा, कुछ एम्प्लॉय रखूंगा ताकि अच्छा प्रोडक्ट बने और मेरी बिक्री हो। बात सही है कि नहीं? ऐसे ही जनसंख्या भी अगर एक संसाधन है तो उस संसाधन को हमें प्रयोग करने लायक बनाना होता है, और यह प्रयोग करने लायक बनाने के बनाने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? मानव पूंजी, human resources. इसको हम कहते हैं human capital. बात समझ में आई कि नहीं आई? तो यह मानव पूंजी क्या है? यह कौशल और उसमें निहित उत्पादन के ज्ञान का स्टॉक है कि व्यक्ति के पास जो कौशल है, जिस कौशल का वो अर्थव्यवस्था में प्रयोग कर सकता है। यहां पे याद रखिएगा, हम केवल आर्थिक बातचीत करेंगे, है ना। हम जो है, मुझे पता है कि राजनीति आप लोगों को बड़ी पसंद आती है आमतौर पे विद्यार्थियों को, लेकिन यहां पर हम केवल अर्थव्यवस्था पढ़ रहे हैं, तो हम अपने ज्ञान को, अपनी चर्चा को अर्थव्यवस्था तक ही सीमित रखेंगे, ज्यादा राजनीतिक इत्यादि हम यहां पर नहीं होंगे। ठीक है भाई, क्लियर हो गया। तो मानव पूंजी कौशल जो है, मानव पूंजी क्या है? कौशल और उसमें निहित ज्ञान के, उत्पादन के ज्ञान का स्टॉक है। ये बात क्लियर हो गई। चलिए, हाँ जी, दूसरे संसाधनों की भांति जनसंख्या भी एक साधन है, एक मानव संसाधन। आपको बताया ना मैंने भाई, जैसे आप घर बनाते हो, घर में आप ईंटें, पत्थर, बालू जो है सीमेंट ला के रख दो, अपने आप तो बनेगा नहीं, आपको आदमी लगाने पड़ेंगे कि नहीं लगाने पड़ेंगे? तो मानव एक संसाधन तो है ही है। आमतौर पे जैसे या, या कंपनी भी है भाई, StudyIQ जो है वो ये बोर्ड लगा दें, वो कैमरा लगा दे सामने, स्क्रीन लग दे सामने, अपने आप थोड़ा ना पढ़ लोगे आप। ये मानव चाहिए कि नहीं चाहिए आपको पढ़ाने के लिए? भाई ये मानव जो है, अगर मैं इस पिक्चर से हट जाऊं, लो मैं हट गया, मैं इस पिक्चर से हट गया, अभी कुछ हो रही है पढ़ाई? अब देखो रिसोर्स सारे वैसे के वैसे ही हैं, आप देखोगे कैमरा है, आप देखोगे स्क्रीन है, आप देखोगे इधर ये सब कुछ है, लेकिन अगर ये मानव नहीं है, बात समझ रहे हो कि नहीं, तो कैसे पढ़ाई हो, तो क्या फायदा हुआ फिर इसका? कोई फायदा नहीं हुआ। तो आप बात समझ रहे हो? तो मानव जो है, और खाली मेरा योगदान नहीं है भाई, जिसने ये इवेंट बनाया, जिसने जो पूरा इसको ब्रॉडकास्ट कर रहा है, तो ये मानव चाहिए आपको। तो मानव संसाधन जो है किसी भी कंपनी को बनाने में जरूरी है, ये बात तो हम जानते हैं। तो ऐसे ही अगर हम देश की अर्थव्यवस्था पर भी गौर करें तो हम ये सोच सकते हैं कि यार ये मानव संसाधन जो है ये तो अर्थव्यवस्था के लिए भी आवश्यक है। ठीक है, अब आमतौर पे क्या होता है, जो, जो मैंने आपको बताया कि हम अक्सर जो है लोगों के नकारात्मक पहलू देखते हैं जनसंख्या के, कि जैसे भोजन, शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाओं को जनसंख्या तक पहुंचाना बहुत बड़ी समस्या है, जो है, मैं मना नहीं कर रहा हूं कि भाई इतनी बड़ी जनसंख्या इतने बड़े देश में सब तक भोजन पहुंचाना, सब तक शिक्षा पहुंचाना, स्वास्थ्य पहुंचा पाना बहुत बड़ी चुनौती है यार, ये बहुत बड़ी समस्या है। और बढ़ती जनसंख्या चुनौती है, बिल्कुल बड़ी समस्या है, इससे मैं इनकार नहीं कर रहा हूं। लेकिन पॉइंट यह है कि मानव संसाधन के तौर पर भी तो हम इसको प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन यहां पर अब चैप्टर यह कहता है कि जब तक, जब इस विद्यमान मानव संसाधन को अधिक शिक्षा और स्वास्थ्य द्वारा विकसित किया जाता है तब हम इसे मानव पूंजी निर्माण कहते हैं। यह याद रखिएगा, ठीक है। देखिए, मानव संसाधन तो हमारे पास है ही है, लेकिन जैसा मैंने आपको कहा कि कोई व्यक्ति है, क्या इतना काफी है उसके अर्थव्यवस्था में योगदान होने के लिए? नहीं, इतना काफी नहीं है। जब आप, या फिर बेहतर योगदान करने के लिए, जब आप मानव संसाधन में आप क्या जोड़ते हो, आप जोड़ते हो शिक्षा, आप जोड़ते हो इसमें स्वास्थ्य। जब आप ये चीजें जोड़ लेते हो, तो जब आप इन चीजों को जोड़ लेते हो तो क्या बन जाता है? तो ये बन जाता है आपका मानव। जब आप इन चीजों को जोड़ लेते हो तो ये आपका बन जाता है मानव पूंजी, जिसको हम कहते हैं human capital. क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? ये याद रखना, मानव संसाधन तो आपके पास था ही था भाई। आप इसको ऐसे भी समझो ना कि आपने अपनी कंपनी में एक जो है आदमी हायर किया, ठीक है, आपने एक आदमी को अपनी कंपनी में नौकरी दे दी। अब वो आदमी को आपने काम पे रख लिया, वो आदमी काम पे आने लगा, ठीक है। उसका काम था, मान लो भाई वो कंप्यूटर ऑपरेटर था, आपने अपनी कंपनी में एक कंप्यूटर ऑपरेटर रख लिया। अब यार वो आ तो गया, लेकिन आपको फिर थोड़ी सी ट्रेनिंग देनी पड़ती है कि नहीं देनी पड़ती, या वो पहले ही दिन से आगे काम शुरू कर देता है? भाई कोई भी व्यक्ति जब कहीं भी नौकरी करता है तो पहले दिन से तो सक्रिय नहीं हो पाता, आदमी को पता ही नहीं होता है मुझे काम क्या करना है कंपनी में, ऐसा होता है कि नहीं होता? तो पहले दिन जो आदमी आपके पास आता है वो मानव संसाधन होता है। हालांकि आप कंपनी में नौकरी देते हुए ऐसे आदमी को देते हो नौकरी जिसे आता हो काम थोड़ा बहुत, लेकिन तब भी आपकी कंपनी का स्पेसिफिक काम तो उसको आता नहीं है, आपको पता, उसको पता ही नहीं आपकी कंपनी में सिस्टम क्या है, कैसे चलता है। तो आप उसे क्या करते हो, शिक्षा देते हो, आप उसे थोड़ा सा ट्रेनिंग देते हो, प्रशिक्षण देते हो। फिर उसके बाद वो काम करना शुरू करता है और बेहतर मानव पूंजी बनता है। बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? तो वही सेम चीज यहां पर है कि आपके देश में लोग हैं, यह पर्याप्त नहीं है यह कहने के लिए कि आपके देश में काफी मानव पूंजी है। आपको उस मानव पूंजी का विकास करना पड़ता है, आपको उसे शिक्षा देनी पड़ती है। मेरे को बताने की जरूरत नहीं है, शिक्षा बहुत जरूरी है भाई। शिक्षित और अशिक्षित व्यक्ति जो है, ये मेरे इसमें आपकी किताब में एग्जाम्पल दिए हैं, दो बच्चे हैं, एक सकल है, एक का नाम विकल है, है ना, और एक बच्चा जो है वो पढ़ता है, पढ़ लिख के आगे बढ़ जाता है, नौकरी मिल जाती है, दूसरा बच्चा जो है नहीं पढ़ पाता, तो भाई दोनों के जीवन में फर्क पड़ता है कि नहीं पड़ता? मतलब ये तो हम सभी जानते हैं ना यार। अपने जीवन में आ, मैं अगर अपना भी जीवन देखूं या अपनी पिछली पीढ़ी का भी जीवन देखूं तो यार ये बात तो क्लियर है ना कि हम में से बहुत लोग ऐसे हैं, बहुत सारी ऐसी कहानियां हैं कि हम लोगों ने जीवन में जो तरक्की करी है पढ़ाई लिखाई से ही करी है। ये बात मानते हो कि नहीं मानते? भाई शिक्षा जो है, ऐसे तो आपको भरपूर एग्जाम्पल मिल जाएंगे कि भाई शिक्षा के जरिए बहुत लोगों ने तरक्की करी है जीवन में। तो भाई तो ये बात तो सच है। तो लोग जो है भरपूर गरीबी से बाहर निकले हैं शिक्षा के कारण। तो शिक्षा जो है, एक तो शिक्षा बहुत इंपॉर्टेंट है, और स्वास्थ्य के बारे में तो मेरे को बताने की आवश्यकता है ही नहीं यार। देखो आप अपने ऊपर भी देख सकते हो कि आप अगर बीमार रहते हो यार नहीं पढ़ाई कर पाओगे, मतलब बात सही है कि नहीं, मानते हो कि नहीं यार? अगर तबीयत तबीयत आपकी ठीक नहीं रहती, स्वास्थ्य आपका बढ़िया नहीं रहता, तो आप कुछ भी काम कर रहे हो, आप पढ़ाई कर रहे हो, आप नौकरी कर रहे हो, आप खेती करते हो, आप मजदूरी करते हो, आपको जो आप जो भी काम है आपके पास, आप घर में काम करते हो, आप गृहिणी हो, आप घर में काम करते हो, अगर आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं है तो क्या आपको ऐसा लगता है कि आपका जो आउटपुट है वो जितना होना चाहिए उतना हो पाएगा? थोड़ा बहुत आप कर लोगे, आप बीमार हो तब भी आप एक आध क्लास कर सकते हो, लेकिन जितना कर सकते थे उस पर तो असर पड़ेगा ही पड़ेगा। तो ये दो चीजें जो हैं, शिक्षा और स्वास्थ्य, ये एकदम एसेंशियल हैं आपके मानव संसाधन को मानव पूंजी में कन्वर्ट करने के लिए। ये बात क्लियर हो गई? एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल सा तर्क है, इसको याद रखने की आवश्यकता है। ये सब आपको मिल जाएगा नोट्स वोट्स, इसकी चिंता मत कीजिएगा, मैं दे दूंगा, ठीक है। तो मानव पूंजी में जो निवेश होता है वो भौतिक पूंजी की तरह ही आपको प्रतिफल यानी कि रिजल्ट देता है। तो ज्यादा शिक्षित शिक्षित या बेहतर लोगों के उच्च उत्पादकता होने के कारण उनको अधिक आय मिलती है और साथ ही अधिक स्वस्थ लोगों की उच्च उत्पादकता के रूप में इसे प्रत्यक्षतः देखा जा सकता है। बात सही है भाई, आप बहुत पढ़ लिख लोगे, आईएएस बन जाओगे, आईएएस बन जाओगे, बहुत पैसे कमाओगे। नहीं पढ़ोगे लिखोगे तो कोई छोटी मोटी नौकरी करोगे, तो छोटी मोटी नौकरी करोगे तो कम पैसे कमाओगे। लॉजिकल बात है भाई। आप जितना बेहतर रिसर्च करते हो, जितना बेहतर, मैं अभी भी एक अध्यापक के तौर पे भी यार, अध्यापक के तौर पे भी मुझको लगता है कि अगर मुझे जीवन में बेहतर आय चाहिए, मुझे अपने जीवन में बेहतर करियर चाहिए, तो मुझे निरंतर पढ़ते रहना पड़ेगा। अगर मैं निरंतर पढ़ता रहूंगा तभी मैं और बेहतर टीचर बनूंगा, और बेहतर टीचर बनूंगा तो मैं ज्यादा पैसे कमाऊंगा। भाई बहुत सीधी सीधी बात है। खराब टीचर बनूंगा, खराब पढ़ाना शुरू कर दूं, मान लो मैं एकदम पढ़ना वढ़ना बंद कर दूं कि जितना आता है आता है छोड़ो, तो यार और नए बहुत सारे टीचर आ रहे हैं, दो चार साल में मेरा पढ़ाने का तरीका खराब हो जाएगा, फिर हो सकता है मेरे को जितने पैसे मिलते हैं उतने भी ना मिले। ये बात क्लियर है कि नहीं है? ये तो कॉमन सेंस है। ऐसे ही स्वास्थ्य वाली बात है कि अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना बहुत जरूरी है यार, अगर क्योंकि आप, आपका स्वास्थ्य नहीं है तो उत्पादकता आपकी वैसी खत्म हो जाती है या कम हो जाती है। ये बात क्लियर है? ठीक है। जैसे एक एग्जाम्पल ये देता है कि हरित क्रांति में हमने देखा कि ज्ञान का क्या फर्क पड़ता है। देखो उत्पादन में, हरित क्रांति में क्या हुआ था? हरित क्रांति में आपके संसाधन तो वही थे। हरित क्रांति में क्या हो गया, अगर आप देखें लॉजिकली, तो हरित क्रांति आपको जो पिछले चैप्टर में मैंने संक्षेप में बताई, हरित क्रांति में क्या हुआ, आपकी भूमि तो वही थी, उस भूमि में आपने ज्ञान मिला दिया। भाई टेक्नोलॉजी थी कि नहीं थी? ये टेक्नोलॉजी भी कैसे बनी, नए प्रकार के बीज कैसे बने, नए प्रकार के उर्वरक से ये चीज हो जाएगी, कैसे पता चला? ज्ञान से पता चला। तो भूमि और ज्ञान को जब आपने मिलाया तो इसी भूमि से उत्पादकता बढ़ गई या नहीं बढ़ी? भूमि तो वही थी ना, एक्स्ट्रा जमीन थोड़ा ना कहीं से आप लेके आ गए, जमीन तो वही की वही थी। तो उसी जमीन से क्या हो गया, आपकी उत्पादकता में आपको सीधी सीधी वृद्धि देखने को मिली। यह बात एकदम क्लियर है कि नहीं है? तो यही आपकी हरित क्रांति का एग्जाम्पल ये देता है। तो जैसा हरित क्रांति में हुआ वैसे वैसे दूसरे क्षेत्रों में भी होना संभव है, इसमें तो कोई संदेह की बात है ही नहीं। ठीक है, तो ये देखिए यहां पे कहते हैं क्या मानव संसाधन जो है भूमि और श्रम के खिलाफ के, के समान है, उससे ज्यादा है, रुपए या डॉलर उससे भी ज्यादा है। उससे ज्यादा क्यों है? क्योंकि याद रखिए मानव पूंजी जो होती है वो बेटा बाकी हर प्रकार की भौतिक पूंजी से श्रेष्ठ है। ये लाइन मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि कई बार UPSC में प्रीलिम्स वगैरह में इस तरह की लाइन पूछ ली जाती है कि क्या मानव पूंजी भौतिक पूंजी से मानव पूंजी भौतिक पूंजी से श्रेष्ठ है। ये एक स्टेटमेंट होगा, बताइए आप सत्य है कि असत्य है। अब आपको लगेगा यार क्यों श्रेष्ठ है, सारा एक सही है पूंजी तो, लेकिन अगर एनसीईआरटी में लिखा है ये श्रेष्ठ है तो श्रेष्ठ ही लिख के आना है आपको। और ये श्रेष्ठ होने का लॉजिक क्या देता है कि भौतिक पूंजी जो होती है आपकी, जैसे जमीन हो गई या पैसा हो गया, वो अपने आप थोड़ा ना कुछ करेगा। भाई तुम्हारे पास जमीन है बहुत सारी, फसल अपने आप उग जाएगी क्या उसमें? आप ये बताओ। या आपके पास बहुत सारे पैसे पड़े हैं, उस पैसे से कोई कंपनी अपने आप खुल जाएगी, फैक्ट्री अपने आप लग जाएगी, उत्पादन अपने आप शुरू हो जाएगा, ऐसा होगा क्या? बेटा बाकी पूंजी के सही उपयोग के लिए भी आपको मानव पूंजी चाहिए। मानते हो कि नहीं मानते? बात समझ में आई कि नहीं आई? जैसे हो सकता है आपके पास भूमि हो, या हो सकता है आपके पास धन हो, ये दोनों भी एक प्रकार की पूंजी है, ये बात सही है। लेकिन जब तक आपके पास मानव पूंजी नहीं है, human capital नहीं है, आपके पास ऐसा व्यक्ति नहीं है जो इनका ढंग से उपयोग कर पाए, कुछ कर पाओगे आप इनसे? भाई आपको पता ही नहीं, आपके पास बाप दादा की जमीन, ऐसे बहुत लोग होते हैं ना, ऐसे बाप दादा की जमीन पड़ी है साहब बहुत, लेकिन जो आज का व्यक्ति है उसे पता ही नहीं क्या करना है, वो पढ़ा लिखा ही नहीं है, वो अय्याश है, उसे आता ही नहीं कुछ भी काम धंधा करना, तो कुछ कर पाएगा वो इस पूंजी का? कुछ होगा उससे? एक पीढ़ी दो पीढ़ी में खत्म हो जाएगी और क्या होगा? यही तो होता है। कितने सारे परिवार ऐसे देखे हैं हमने, तो पुराने राजा महाराजा पिक्चरों में दिखाते हैं ना, पुराने राजा महाराजा के परिवार थे, अब एकदम गरीबी के कगार पे आ गए। ऐसा क्यों हुआ? अरे भाई ये ये तो बहुत था, भूमि धन इत्यादि, मानव पूंजी में विकास हुआ ही नहीं।
जो उनके उत्तराधिकारी थे उनके पास वो क्षमता ही नहीं थी, वो बुद्धिमत्ता ही नहीं थी, वो अकल ही नहीं थी कि करना क्या है। तो बेटा इसीलिए मानव पूंजी जो है ये बाकी पूंजी से श्रेष्ठ है, याद रखिएगा। मैं बार-बार आपको ये बता रहा हूं क्योंकि एनसीईआरटी इस तरह की चीजें पूछ लेती है। मैं यहां लिख भी देता हूं ताकि नोट्स में रहे आपके पास। मानव पूंजी जो है डेफिनेटली वो आपकी बाकी पूंजी से, आपकी बाकी जो पूंजी होती है उससे श्रेष्ठ है, क्योंकि बाकी पूंजी का प्रयोग जो है वो तभी हो पाएगा जब मानव पूंजी होगी। अगर मानव पूंजी नहीं है तो किसी का कोई प्रयोग ही नहीं हो पाएगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो इसीलिए मानव पूंजी को आपको श्रेष्ठ मानना पड़ेगा। और वैसे भी एनसीईआरटी में लिखा है तो भैया जो एनसीईआरटी कहती है UPSC में वो मानना चाहिए। अब ये वो विलास और सकल की कहानी सुनाता है, वो ठीक है कि विलास जो है वो पढ़ लिख लेता है, बहुत अच्छे से काम करता है, नौकरियां मिल जाती हैं उसको, प्रमोशन हो जाता है। विलास जो है वो भाई स्कूल स्कूल जाता नहीं है, तो वो वहीं गांव में रह जाता है, वो अब भी मछलियां बेचता है, गरीब है, बीमार है, वगैरह वगैरह। ठीक है, मतलब ये तो बेसिक कहानी है, आगे बढ़ जाते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मानव संसाधन, अच्छा होता क्या है कि कई बार देश जो होते हैं या अर्थव्यवस्थाएं जो होती हैं वो उनको मानव पूंजी में निवेश ऐसा कोई बहुत ज्यादा समझ में नहीं आता कि यार क्या करें। ये हम सबके साथ भी है, क्योंकि होता क्या है, मानव पूंजी में निवेश में लाभ आपको तुरंत नहीं मिलता। मतलब जैसे हमको भी कई बार लगता है ना कि अरे पढ़ाई लिखाई कर लेंगे यार, क्या है, है ना, क्योंकि उसका परिणाम आपको आज नहीं मिलेगा, उसका परिणाम आपको टाइम लगेगा मिलने में। आप स्पेशली जब स्कूल में हो तो जब आप छोटी क्लास में, चौथी पांचवी क्लास का, छठी क्लास का बच्चा है, उसको आप पढ़ाई, इसीलिए मैं हमेशा ये बोलता हूं बच्चों को पढ़ाई ये बोल के नहीं करानी चाहिए कि तुम पढ़ लोगे तो तुम आईआईटी चले जाओगे, आईएएस बन जाओगे। पढ़ाई ये बोल के कराओ कि पढ़ाई अच्छी चीज है यार, मजा आएगा, नई चीज सीखोगे। क्योंकि वो छठी क्लास के बच्चे को आप क्या आईआईटी का सपना दिखा रहे हो अभी यार, अभी तो कोई सेंस ही नहीं है, वो बहुत साल बाद है। तो इतने सालों बाद जो परिणाम मिलने वाला है उसका उसे कोई अंदाजा होता नहीं है। तो लेकिन इसमें क्या होता है, अगर आप लगाएंगे तो आपको निश्चित तौर पे उच्च प्रतिफल प्राप्त होता है। इसमें एक चीज ये भी है कि इसमें एक बहुत सिंपल सी चीज है कि एक दुष्चक्र, और ये आपके चक्र की बात होती है इसमें, ठीक है। तो भाई ये जो आपका एक, इसको हम समझते हैं इसको कि अगर आप इस बात को समझें, एक अच्छा चक्र और दुष्चक्र, कि होता क्या है, कोई ऐसा परिवार, कोई शिक्षित परिवार जो होता है, कोई शिक्षित परिवार जो होता है वो आमतौर पे शिक्षा की महत्ता को समझता है। कोई परिवार ऐसा है जिसमें माता-पिता पढ़े लिखे हैं, स्कूल गए हैं, कॉलेज गए हैं, तो उनको पता है कि यार स्कूल जाने से, कॉलेज जाने से, पढ़ाई लिखाई ढंग से करने से जीवन में तरक्की के अवसर बहुत ज्यादा मिलते हैं। तो वो क्या करते हैं, वो अपने बच्चे जो होते हैं उनकी पढ़ाई पर भी ध्यान देते हैं, उनकी शिक्षा पर खर्च करते हैं, उनकी शिक्षा को सुविधाजनक बनाने की कोशिश करते हैं कि भाई जैसा भी हो, कितना भी हो, हम ये कोशिश करें। जैसे मैं अगर अपने परिवार में देखता हूं तो मेरे माता-पिता ने हमेशा भाई जितने भी घर में हमारे संसाधन थे उन संसाधनों का एक बड़ा हिस्सा अपने बच्चों की शिक्षा पर, हमारी शिक्षा पर लगाया। तो यार वो क्योंकि मेरे माता पिता पढ़े लिखे थे तो उनको यह बात पता थी यार कि अगर शिक्षा होगी, शिक्षित होंगे अगर हम, हम हमारे बच्चे शिक्षित होंगे तो जीवन में आगे जा पाएंगे, बेहतर काम कर पाएंगे, अच्छा जीवन बना पाएंगे। तो घर के संसाधन जो होते हैं उनका एक बड़ा हिस्सा आप शिक्षा के लिए दे पाते हो। तो इससे क्या होता है, इसको हम कहते हैं अच्छा चक्र। शिक्षित परिवार में क्या होगा, भविष्य का, भविष्य के भी जो परिवार होंगे वो शिक्षित बनेंगे। बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो भाई? आपने क्या किया, आने वाली पीढ़ी को भी शिक्षित बनाया कि भाई अभी एक आपका शिक्षित परिवार है मान लीजिए, तो शिक्षित लोग क्या करेंगे, आने वाली पीढ़ी को भी शिक्षित बनाएंगे। और ये लोग उसके भी, अब अगर मैं हूं, मैं अपने बच्चों को भी पढ़ाऊंगा यार मुझे पता है पढ़ाई लिखाई से बहुत लाभ होता है जीवन में, जो भी किया है जीवन में पढ़ाई लिखाई से ही किया है। तो भाई शिक्षित हम भी आने वाली पीढ़ियों को शिक्षित बनाएंगे और ये एक जो है अच्छा चक्र बनता चला जाएगा कि आप अपनी आने वाली कई पीढ़ियों में सुधार लाना शुरू करते हो। वहीं दूसरी ओर ऐसा ही दुष्चक्र भी होता है कि जो व्यक्ति खुद अशिक्षित होते हैं कई बार उनको महत्ता समझ में आती नहीं है, तो इस कारण से क्या होता है, वो अपने परिवार को अशिक्षित रख पाते हैं और आने वाली पीढ़ियों में वो अशिक्षित और अशिक्षा को और ज्यादा आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, यह है आपका दुष्चक्र। इसको हम कहते हैं कि भाई ये दुष्चक्र बन गया है एक। और अक्सर क्या होता है, आप अशिक्षित रह गए तो आपके पास आय ज्यादा नहीं होती, संसाधन वैसे ही कम हो जाते हैं, संसाधन कम होने के कारण आप शिक्षा पे संसाधन वैसे भी नहीं लगा पाते। बात समझ में आ गई? तो ये दोनों तरह के चक्र जो हैं ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलते चले जाते हैं। और इसीलिए कहा जाता है कि भाई जो अशिक्षित लोग हैं एक बार उनके परिवार में से किसी को शिक्षित बना दो ताकि वो इस दुष्चक्र से निकलकर इस वाले चक्र में आ जाएं। ये बहुत आवश्यक है। और महिलाओं पर ज्यादा ध्यान इसलिए दिया जाता है क्योंकि यह माना जाता है घर की महिलाएं अगर पढ़ी लिखी हैं तो आमतौर पर बच्चों के साथ ज्यादा वक्त महिलाओं का गुजरता है कि तो भाई बच्चों को वो शिक्षा की महत्ता समझा सकती हैं। ठीक है, तो ये दुष्चक्र और ये अच्छे चक्र वाला सिंपल सा लॉजिक है बिल्कुल, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अब जैसे यहां पे एग्जांपल देते हैं ये जापान का, कि जापान को अगर आप देखें यार, ये जापान पर तो एकदम केस स्टडी है कि जापान के पास कुछ नहीं है। अगर आप जापान एक विकसित देश है, अमीर देश है, हम जानते हैं, जापान में ना तो ज्यादा खेती होती, ना वहां पे कोई ज्यादा खनिज मिलते, तो मतलब प्रकृति ने जापान को ऐसा कुछ भी नहीं दिया है जिसके कारण वो अमीर देश कहलाए। तो ऐसा क्या है जापान में? तो जापान के बारे में अगर आप देखें तो यह अपने आप में समझने वाली बात है कि जापान ने ऐसा क्या किया। जापान ने बेटा हमेशा से शिक्षा, टेक्नोलॉजी, इन चीजों में निवेश किया, इन चीजों में पैसा लगाया, इन चीजों पर ध्यान दिया, सबकी शिक्षा को बढ़ाने की कोशिश करी और इन सभी चीजों के माध्यम से जापान एक विकसित देश बन गया, इसमें कोई डाउट है नहीं। ठीक है, यह बात क्लियर हो गई, यहां तक स्पष्ट है एकदम, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो भाई चलिए, अब क्योंकि अब थोड़े बड़े कॉन्सेप्ट आ रहे हैं तो इसको अभी करेंगे तो फिर अभी दो, दो चार मिनट में हो नहीं पाएगा।
उसका कुछ खास लॉजिक नहीं है, तो अगली क्लास में ही करेंगे इसको, आज इतना ही रखते हैं। लेकिन ये जो लॉजिक थे, सिंपल से छोटे छोटे से लॉजिक थे, इस बात को आपको समझने की आवश्यकता है। तो यही चीज हम भारत में भी कर सकते हैं जो हम जापान में करके आए हैं, ठीक है, यही प्रक्रिया आप भारत में भी लगा सकते हैं। चलिए, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगली क्लास में हम पढ़ेंगे प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी सेक्टर क्या होता है, पुरुष और महिलाओं के बीच भेदभाव के बारे में क्या जानकारी हमको प्राप्त होती है, और आमतौर पर शिक्षा और स्वास्थ्य दोनों की इंडिविजुअल महत्ता जो है उसके बारे में भी हम जानने की कोशिश करेंगे। कोई भी सवाल आपका हो तो आप जो है कमेंट सेक्शन के माध्यम से मेरे को बता सकते हैं, या आप बिल्कुल करके देखिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जाते जाते आपको एक बार दोबारा से बता दूं कि भाई अगर आप 2026 या 27 में UPSC एग्जाम देने वाले हैं तो आप जो है हमारे लॉन्ग टर्म बैच से जुड़ सकते हैं। 2026 या 27 वाले जो है खास तौर पे याद रखें, AJLIVE कोड लगाना है आपको इसके लिए, और आपको जो है बत्तीस नौ सौ निन्यानवे में नहीं, इकतीस हजार या इससे भी कुछ कम होगा। एग्जैक्ट प्राइस आप जाके हमारे पोर्टल पे देख सकते हैं, इकतीस हजार या इससे कम में आपको मिल जाएगा। ये बैच शुरू हो चुका है शाम छह बजे का। पहले एक साल आपको बेसिक पढ़ाई जाएंगे और उसके अगले साल जो है आपको एडवांस लेवल UPSC की तैयारी कराई जाएगी। आप इससे जुड़ सकते हैं। और अगर आप में से कोई 2025 में एग्जाम दे रहा है, जो कि अब बहुत कम दूर रह गया है, बहुत ही पास आ गया है भाई 2025, तो, तो अगर 2025 में भी कोई एग्जाम देने वाला है तो आप याद रखिए कि इसमें अभी इंडिपेंडेंस डे सेल लग गई है। 19 तारीख से बैच शुरू है, लेकिन सेल जो है वो केवल 15 अगस्त तक है, और आपको जो है इसमें यह कोर्स मिल जाएगा मात्र तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे का। तो बिल्कुल देर मत लगाइए, तुरंत इस बैच से जुड़ जाइए। बाकी सारी सुविधाएं आपको पता ही हैं, एक सिलेक्शन बॉक्स भी आपको दिया जा रहा है उसमें इस बार, उसमें काफी सारी स्टेशनरी इत्यादि होगी जिसका आप उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना ही। एनसीईआरटी सीरीज में आप लोगों से अब जो है बुधवार को फिर मुलाकात होगी। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.